जेहिन दोस्तों, दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल ग्यानदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप इस वीडियो को वाज करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको गैरेंटी दे सकता हूँ कि आप इस वीडियो को देख करके बिना किसी मिश्टे के घर बैटे बहुत इसा उदानी से इस फोर्म को भर पाएंगे तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर अभी जो वीडियो में देख पा रहे हुई हमारी ओफिसल वेबसेट जो पजियान डोटी ने इसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा जैसे ही आप इस लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस नोटिफिकेशन की जानकारी आ जाएगी जहां पर आपको पूरी जानकारी जानने को मिल जाएगी कब से लेकर के कब तक आप लोग इस फोर्म को भर पाएंगे और क्या application fees यहाँ पर किस category से ली जाएगी और साथ ही यहाँ पर क्या eligibility रखिए है regular education mode में apply करने के लिए और 6603 में apply करने के लिए तो यह सब जानकारी आपको यहाँ पर check करने है चेक करने के बाद में अगर आप eligible हो और interested हो apply करने के लिए तो आपको apply online पर click करना है इसके उपर click करने के बाद आपके सामने ऐसा interface आजाएगा अब आपको यहाँ पर new relation के उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद relation का page आ चुका है अब आपको सबसे पहले यहाँ पर आपका first name enter करना है यह enter करने के बाद में आपको आपका middle name enter करना है, अगर नहीं है तो खाली छोड़ दीजे, फिर आपको यहाँ पर last name enter करना है, अब आती है date of birth, आपको यहाँ पर पहले day select करना है, फिर इसके बाद में जो भी आपका मन्त है वो और फिर यहाँ से आपका year आपको select कर लेना है, अब आता है gender तो जो भी gender है वो आप यहाँ पर select कर लीजे फिर आपको यहाँ पर आपके father का name enter करना है यह enter करने के बाद में आप यहाँ पर नीचे देखेंगे mother name यानि कि आपको आपकी माताजी का नाम enter करना है फिर दोस्ते यहाँ पर आपको आपकी email id enter करनी है एक password आपको digit भी इस्तमाल कर लेना है कुछ इस तरह का password आपको create करना है वो यहाँ पर आपको डाल करके दोबारा fill करके verify करना है फिर यहाँ पर आपको आपका mobile number enter करना है यह जो capture code है वो capture code fill करना है और fill करने के बाद जो भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इनको अच्छे से चेक क करने के बाद sign up के उपर click कर दीजिए अब guys मैं आपको बताना चाहूंगा anacademy के बारे में जो की इंडिया का largest learning platform है और anacademy आपके लिए anacademy goal फिर से लेकर के आया है UPSC CSC goal को पूरा करने के लिए क्योंकि यहाँ पर आपको 10 नहीं बलकि 20% की छूट दी जा रही है अग तो इन करते वक्त मेरे code AMJAD10 का स्तमाल करना बिलकुल भी मत भूले साथ ही मैं आपको बता दू कि UPSC CSC combat एक मई दोजार बाई सुबह 11 बजे फिर से होने वाला है जिसमें कि आपके 56 questions 60 minute का आपको इसके लिए time मिलेगा और आपको यहाँ पर इसकी जो highlights है वो देखने को मि कैसा रहता है वो आप यहाँ पर इस table के अंदर देख सकते कि आपको कैसे इसके अंदर जोइनिंग करनी है इसी के साथ T20 daily current affairs test series बाई परसान धवन यह आपकी Monday से Friday साम साड़े 7 बजे होती है और इसमें 20 questions 30 minute आपको इसके लिए मिलता है Hindi and English 2 language के अंदर यह रहती है Pathfinder current affairs April 2020 यह भी आप यहाँ पर चेक कर सकते है Every Sunday साम 5 बजे यह आपकी होती है इसमे 25 MC के हो questions होते है 30 minute का आपको समय मिलता है Intense Prelims League free test series यह आपकी free test series है और यह आपकी April 8 से लेकर के April 29 दो 2022 तक चल रही है तो इसमें दोस्तों आपको इन subject के इन teacher दुआरा या फिर कह लिजे कि इन educator दुआरा आपकी preparation कराए जा रही है तो जल्दी से जाए वीडियो की description में आपको links दिये है और join कर लीजे और join करते वक्त code का इस्तवाल करना बिल्कुल भी मत भूले कोई सवाल डाउट हो तो पूछ लीजेगा अब यहाँ पर दोस्तों details verify करने के बाद में आपके सामने करनी है जो आपको OTP आया है email और message के मादियम से हो यहाँ पर डालना है और submit के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करने के बाद आपका account verify हो चुका है activate हो चुका है अब आपको login के उपर क्लिक करना है login के उपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको sign in के उपर क्लिक करना और फिर जो email ID है आपकी जो register आपने की है वो यहाँ पर डालनी है अपना password एंटर करना है जो भी आपने बनाया है और फिर आपको submit के उपर किलिक करना है अब यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा interface आजाएगा आपको यहाँ पर my application इसके उपर किलिक करना है इसके उपर किलिक क करते हैं और फिर proceed के उपर किलिक कर देते हैं इसके उपर किलिक करने के बाद यहाँ पर टिक करें और आपको add the program इसके उपर किलिक करना है अब इसके उपर किलिक करने के बाद यहाँ पर आपका नेम दिया गया है इसके बाद एक एंडेट नेम हिंदी यानिके आपको आप enter करने के बाद आपको नीचा आना है फिर यहाँ पर आपको state domosile आप भिहार के है या फिर अन्य state के वो आपको यहाँ पर select करना है nationality में आप Indian select करेंगे cast category आपकी जो भी यहाँ आप यहाँ पर select कर लीजे है अगर हां तो yes नहीं तो आपको no करना है क्या आप minority से बिलोंग करते है अगर हां तो आपको yes करना है yes करने के बाद आपके सामने minority community आजाएगी तो जो भी आपकी community है वो आपको select कर लेनी है proof of personal identification तो आपको यहाँ पर select के उपर click करके कोई एक ID select कर लेनी है तो जो भी आप यहाँ पर select कर रहे है उसी का number आपको यहाँ पर ID का देना है permanent address आपका क्या जिसकी building house number वो आप यहाँ पर लिख देंगे आपका landmark क्या है यान कि किसके नजजदी का आपका घर है वो आप यहाँ पर enter कर दीजेगा यह enter करने के बाद आपको यहाँ पर town, village, mohola का नाम देना है आपके post office का नाम देना है state यहाँ से आपको आपकी select कर लेनी है फिर आपको district एंटर करनी है pin code डाल देना है police station आपको नजजदी की कौन सा है वो आपको देना है कोई अन्य mobile number देना चाहते तो आप यहाँ पर दे सकते ने तो आप इसको खाली छोड़ सकते है फिर आपका जो permanent address है और जो correspondence यानि के present address है क्या वो same है अगर एक जैसा है तो आप यहाँ पर टिक कर दीजे टिक करने पर आपको दोबरा से इसको भढ़ने क्या हो सकता नहीं पड़ेगी फिर आपको यहाँ पर इस जानकरी को चेक करके save and proceed के उपर क्लिक करना है अब यहाँ पर आपके सामने photo and signature का जो section है वो आचुका है जहाँ पर आपको आपका photo upload करना है जो आपको यहाँ पर dimension दिया है चाहिए इस dimension के अंदर आपका photo हो ना हो बट जो size है उसके अंदर जरूर रहना चाहिए यानि कि photo का size 100kb से कम और format jpegfee jpg का रहना चाहिए तो choose file के उपर click करें और जहाँ पर भी आपका photo है वो आपको select करना है जिसके मैं एक random image यह वाला select करता हूँ और इसको open कर लेता हूँ open करने के बाद file का name आजएका मैं upload photo के उपर click करता हूँ तो इसके उपर click करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे photo upload हो चुका है अब आपको सेम तरीके से आपका signature upload करना है तो जहाँ पर भी signature की file है वो आपको select करनी है और यहाँ से open करके आपको upload signature के उपर click करना है तो यह file भी आपकी upload हो चुकी है अब आपको नीचे save and proceed के उपर click करना है अब आती है आपके समने education detail for BADN के qualification की जानकारी तो सबसे पहले 10th यहाँ पर आपको बताना है कि आपने कौन से board से की है आपको यहाँ पर काफी सारे board देखने को मिल पा रहे है अगर आपका board इन में है तो select करने हैं तो अधर के उपर click करके खुद इसे भर दीजेगा यहाँ पासिंग कौन से साल के अंदर आपने पास के वो आपको select करना है और आपके school का नाम क्या था आपके school या college का नाम क्या था वो आप यहाँ पर enter कर दीजेगा यह enter करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपका marks type तो percentage में select कर लेता हूँ जो number आपको आई थे हो यहाँ पर आपको marks obtained के अंदर दे रहा है full marks क्या थे जितने में से आई थे और percentage जो है वो आपकी automatically आ जाएगी अब आपको सेम तरीके से बारवी की जानकारी देनी है आपको बारवी का board select करना है passing gear बताना है कि कौन से अंदर आपने pass की है फिर आपको यहाँ पर आपके college का नाम enter करना है कहां से आपने की है और आपको यहाँ पर percentage select करके number बताना है कि कितने number आपको आई थे और कितने में साहित हैं यहाँ पर आपको डाल देना है अभी कुछ candidate का सवाल ही हो सकता है कि सर जो मेरे number है वो CGPA के अंदर है तो आपको क्या करना है आपको आपके जो CGPA उनको percentage के अंदर convert करके यहाँ पर numbers को भरना होगा फिर आती है graduation तो graduation में आपको यहाँ पर आपका जो degree है graduation की कोई भी इन में से select करें अगर अलग है तो others के उपर click करें जिसके अगर आप अदर करेंगे तो अदर के बाद आपको जो भी course है graduation का वो आप खुद इसे enter कर सकते है मैं आपर B.A. select करता हूँ फिर यहाँ पर आपको आपकी university select करनी है कि कहां से आपने की है तो चलिए हम इसको इससे किये जो की affiliated है इस university से जिसका नाम आपने यहाँ पर select किया है तो आपको यहाँ पर उस degree college का नाम देना है फिर यहाँ से हम percentage select करते हैं जो आपको number आई थे हूँ यहाँ पर आपको भरने में example के रूप में number आपको भर करके दिखा रहा हूँ और total number यहाँ पर डाल देने हैं percentage आपकी आजाएगी अगर आपने PG degree भी किया तो आप यहाँ पर सेम तरीके से आपकी PG degree select करके जानकारी ऐसे भर दीजे जैसे कि आपने अभी गिरेजिशन की जानकारी भरी है इसके बाद save and proceed के उपर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ से आपको OK कर देना है OK करने के बाद आता है documents detail for BED यहाँ पर दोस्तों आपको 10th की mark sheet upload करनी है फिर यहाँ पर higher secondary की mark sheet यानि के 12th की mark sheet upload करनी है गरेजिशन final year mark sheet आपको यहाँ पर front side upload करनी है तो choose file के उपर क्लिक करे आपको यहाँ पर सभी जानकरी जो आपने अभी तक भरियन सभी को verify करना है और फिर आपको यहाँ पर टिक करके confirm and submit इसके उपर क्लिक करना है आपको क्या करना है आपको यहाँ पर फिर से नीचे आना है और आपको proceed to payment इसके उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करने के बाद payment type में आप online select करेंगे और select करने के बाद आपको किस माद्यम से फिर जमा करनी है वही माद्यम आपको यहाँ पर select कर लेना है debit card, credit card, net banking of other banks तो जो भी आप माद्यम select करना चाहते हो इस select करें और फिर आपको यहाँ पर जो proceed to pay है इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से कुछ जानकारी देखने को मिलेगी आपको यहाँ पर pay now के उपर click करना है पे now के उपर click करने के बाद आप यहाँ पर देख लीज़े आपके सामने payment का option आ चुका है आप यहाँ पर जिस इन में से जो आपने माद्यम चुना है इसी माद्यम से अपने application फिस जमा कर दीज़े जैसे आपकी फिस जमा हो जाएगी तो आपका form final submit हो जाएगा और आप इसके बाद अपने form का final print out ले पाएंगे इस परकार से आप लोग बिहार B.E.D.C.E.T. 2022 ऑनलाइन form को भर पाएंगे I hope यह process आपको पसंद आया होगा अगर आया है तो आप इस वीडियो को like, share और आपके अपने YouTube चैनल ग्यांदे होस्ट को subscribe करके bell icon को on कर ले Thanks for watching, जैहिंद